हेलो फ्रेंड्स, प्यारे बच्चों, जीवन सुख और दुख दोनों से मिश्रित है। जहाँ सुख हमारा श्वेत पहलू है तो दुख हमारा स्याह पहलू हो जाता है। जैसे लोलक की जो घड़ी होती है, आपने कभी देखा होगा कि कुछ घड़ियाँ ऐसी होती हैं जिसमें लोलक लगा होता है और दो लोलक का काम क्या होता है, वो दोनों अतियों को छूता है और उसके बाद निरंतर गतिशील होता है। तो जीवन भी एक प्रकार की गतिशीलता है। ऐसा नहीं है कि लोलक एक तरफ गया तो दूसरी ओर नहीं आएगा। लोलक एक तरफ जाएगा, फिर बीच में आएगा और फिर दूसरी तरफ जाएगा। ऐसे जीवन में अगर दुख है तो प्यारे बच्चों सुख भी है। परेशानियां अगर आई, असफलता अगर हाथ लगी तो क्या उसी को पकड़ करके बैठ जाएंगे? बिल्कुल नहीं, क्योंकि जीवन में अगर कभी कुछ अंधेरे जैसा क्षण आया है तो उजाला भी आएगा। आप देखें, रात होती है तो अवश्यंभावी रूप से आप देखेंगे, एकदम अवश्य है, एकदम अनिवार्य है कि मोहक सुबह भी होती है। तो एक बहुत ही हिंदी के सुप्रसिद्ध कवि हैं, महानायक के पिताजी, जिनका नाम हरिवंश राय बच्चन है। उन्होंने प्यारे बच्चों एक बहुत सी अच्छी कविता लिखी और इस कविता में हमें यही संदेश मिलता है कि जो बीत गई सो बात गई। जो जीवन के ऐसे पहलू हैं, ऐसे पक्ष हैं जो आपको स्याह लगते हैं, जो आपको बदसूरत लगते हैं, जो आपको बिल्कुल पसंद नहीं आते हैं, उनको भूल जाने में ही आपको क्या है, अच्छाई है। आप उन्हें भूल जाओ और जीवन एक गतिशीलता का नाम है। अगर जीवन में डायनामिज्म नहीं है तो वो जीवन ही नहीं है। आप बिल्कुल भूल जाएं कि जीवन का ये स्याह पहलू था हमारे, अब इसको हमें पकड़ के नहीं बैठने। तो आइए प्यारे बच्चों, इसी पे एक बहुत खूबसूरत कविता है, जो बीत गई सो बात गई। जीवन में एक सितारा था, माना यह बेहद प्यारा था, यह डूब गया तो डूब गया। अंबर के आनंद को देखो, कितने इसके तारे टूटे, कितने इसके प्यारे छूटे, जो छूट गए फिर कहाँ मिले। पर बोलो टूटे तारों पर कब अंबर शोक मनाता है। जो बीत गई सो बात गई। तो प्यारे बच्चों, जो बीत गई सो बात गई। जो आपके जीवन के ऐसे पहलू हैं जिनको आप बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हो, उन्हें आप स्वीकार कर लो, उन्हें आप, आप बिल्कुल आपको क्या करने हैं, छोड़ देने हैं, त्याग देने हैं। और जिधर आपको दौड़ना है उधर आप दौड़िए। प्रगति का मैदान आपके सामने है, शिखर पे आपको जाने हैं। आशा करता हूँ प्यारे बच्चों ये कविता आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो आपका लाइक एक ज़रूर बनता है। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.